हेलो एन वल्कम गाइस मैं हूँ संजी कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल गो उनलाई तो गाइस आज आपके लिए लेके आए हूँ HSBC बैंक की तरफ से Zero Balance Saving Account जिसका नाम है Basic Saving Bank Deposit Account इसकी क्या-क्या benefits आपको मिलने वाली है क्या-क्या features मिलने वाले है और क्या-क्या offers वगरा को मिलने वाले है ये सारी जानकारियों मैं आपको एकी करके बताने वाला हूँ तो गाइस इस वीडियो को जो ही starts लेके अंट तक देखिएगा है देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है Basic Saving Bank Deposit Account offered by HSBC India lets you available banking services without fee और minimum balance requirement कि इस account की कोई भी minimum balance के requirement नहीं है यानि कि आप इसे जो है zero balance amount से इसे open कर सकते हो तो गाइस जैसे के आप देख सकते हो पहले point पे इन्होंने mention कर दिया है debit card with no annual charges having a daily cash withdrawal limit of INR 25,000 and a daily purchase of INR 10,000 यानि कि आपको जो है इसकी annual charges नहीं लगने वाला है साथी साथ जो आपको daily cash withdrawal की limit आप देख सकते हो 25,000 है इसके बाद अगर मैं बात करूँ purchase limit की तो आप देख सकते हो 10,000 रुपए यहां पे mention किया हुआ है इसके बेनिफिट की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हो यहां पे mention किया हुआ है simple and convenient banking from the comfort of your home through free access to internet banking and phone banking तो गैस इसके साथ जो है आप internet banking कर सकते हो phone banking कर सकते हो easily next benefit की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हो checkbook on the account यानि कि इस account के साथ साथ जो है आपको एक checkbook भी मिलने वाला है unlimited free deposit in the account यानि कि कोई limit नहीं है अगर आप किसी भी HSBC banks अगर आप deposit करते हो money तो इसकी जो है कोई भी limit नहीं है इसके लिए कोई भी charges भी आपको नहीं लगने वाला है up to 4 free withdrawals आप कर सकते हो जैसे कि आप देख सकते हो इसकी जो services है demand drops, pay order, check, issuance, electronic transfer जैसे की RTGS and NFT तो ये सारी services जो है आप per month आप 4 बारी free transactions कर सकते हो monthly bank statement यानि कि monthly bank statement आपको आपके email ID पे बराबर मिलता रहेगा ये थी जानकारी इसकी benefits की, अब हम बात करेंगे इसकी features की, क्या-क्या features आपको इसमें देखने को मिल जाता है euro balance में आप account open कर सकते हो internet banking की अगर मैं बात करें तो आप देख सकते हो, इस पे भी इनो ने मैंसिन किया हो है no charges applicable यानि कि इसमें भी कोई भी charge आपको नहीं लगने वाला है इसके अलावा अगर मैं बात करूँ phone banking की, तो इसकी जो services से phone banking की, तो ये भी साथी साथ आपको free में मिल जाता है checkbook की facilities भी आपको मिल जाती है, जिसके कोई भी charges आपको नहीं देने होते है अगर मैं बात करूँ इसकी cash and check deposit की, तो आप देख सकते हो, यहाँ पर इनो ने mention कर दिया है no charges applicable अगर मैं बात करूँ next services की, तो आप देख सकते हो debit card, यानि कि इसके लिए भी आपको कोई भी charge पे नहीं करने है debit card daily withdrawal limit, जानि कि daily की जो आपको limit होने वाली है, आपकी debit card की तो आप देख सकते हो, cash withdrawal की जो limit है, 25,000 रुपे पर दे, खरीदारी करते हो, यानि कि shopping करते हो, के लिए जो है आपको 10,000 रुपे इसकी limit कर दी गई है ये थी कुछ basic जानकारी इस accounts related, अब हम बात करने वाले हैं इसकी account services, charges and tarment conditions की, अगर हम बात करें इसकी annual fee की तो आप देख सकते हो, 1500 रुपे आपको लगने वाला है, अगर आप HSBC के ATM से withdraw करते हो, मनि इंडिया में आप HSBC का ATM जो है, आप उससे withdraw कर सकते हैं, और साथे साथ balance inquiry कर सकते हैं, इसके कोई भी charges आपको नहीं लगने वाले हैं, इसके अलावा अगर आप किसी other bank ATM से अगर आप withdraw करते हो, तो इसके लिए 5 times आप free कर सकते हो, इन है month, इसके अलावा अगर आप transactions करते हो, यानि कि 16 बार से अगर आप transactions करते हो, आपको 20 रुपे पर transactions के लिए आ आपको लगने वाला है, balance inquiry के लिए 15 रुपे लगने वाले है, replacement of lost damage debit card within या फिर outside India, तो इसके लिए जो charges आप देख सकते हो, 150 रुपे पलस national या फिर international courier charges आपको लगने वाले हैं, अगर आप HSBC प्रीमियर हैं, तो आपके लिए ये जो services है, आपको free में मिलने वाली है, ATM transactions के आप duplicate pin generate करना चाहते हैं, तो इसके लिए जो है, आप free में use कर सकते हो, एक और important fee and services के बारे हम आपके साथ share करना चाहते हो, जैसे कि आप देख सकते हो, currency conversion markup charges यानि की forex charges, तो आप देख सकते हो, 3.5% तक आपको forex charges लगने वाला है, अगर आप outside India, use करते हो, तो इसके अला अगर आप HSBC का card use करते हो, तो आप बात करते हैं कि आप इस account को कैसे open कर सकते हो, आप इस account को open करने के लिए simply आपको nearest home branch में जाना होगा, और वहाँ पर जाके आप अपना account HSBC का open कर सकते हो, HSBC bank account यानि की zero balance saving account के बारे में कुछ और भी जान करी थे, तो आप देख सकते हो, यहाँ पर इन्होंने mention किया हुआ है, want to talk, call or email us today, customer care services की number यहाँ पर इन्होंने provide किया हुआ है, आप अगर चाहो तो इसका screenshot ले सकते हो, अगर आपको इसकी zero balance saving account की benefits या फिर इसकी features अगर आपको पसंद आई, तो आप इस पर account open कर सकते हो, I hope you guys की ये वीडियो आपको आपको प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजेगा, दोस्तों के साथ share कीजेगा, ताकि HSBC का zero balance saving account के बारे में जानकारी मिल सके, चैनल पर नहीं गाईज तो प्लीज इस चैनल को subscribe कीजेगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, जय हिंद!